रोक सके जो दिल वालों को ऐसी कोई जेल नहीं, रोक सके जो दिल वालों को ऐसी कोई जेल नहीं। दिल का लगाना इस दुनिया में लोगों कोई खेल नहीं। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज हमारा रीजनिंग का दूसरा वीडियो है। एनालॉगी चैप्टर चल रहा था आपका और एक वीडियो हो चुका था जैसा कि आप कल देख चुके हैं। और आपको दो टाइम वीडियो मिलेगा, सुबह में 10 बजे हम रीजनिंग का वीडियो अपलोड करेंगे और शाम के 5 बजे मैथ का जैसे पहले होता था। तो याद रखिएगा, आपको शाम में 5 बजे और सुबह में 10 बजे कंटिन्यू। तो सबसे पहले आज का जो हम क्वेश्चन लेकर आए हैं, सीधे चलते हैं क्वेश्चन पर, फालतू बात न करते हुए। ये देखिए, और मुझे उम्मीद है कि आज आपको दिख रहा होगा क्योंकि क्वेश्चन का साइज बड़ा कर दिया मैंने। बाढ़ पानी से कैसे संबंधित है, तो तूफान का संबंध किससे होगा? आपको ऐसे सवाल में ना दोस्तों, ये समानुपात का चिन्ह, ये अनुपात का चिन्ह है ना, तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि इससे देखना है कि ये क्या हुआ या इससे इसका क्या रिलेशन है। तो पानी आने से बाढ़ आ जाती है, पानी के बढ़ने से बाढ़ आ जाती है, तो हवा के बढ़ने से ही तूफान बढ़ेगा, तूफान आएगा, यानी आंसर हमारा ऑप्शन सी होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब हो सकता है कि आप गति मार दीजिएगा कि तूफान में गति ज्यादा होता है, तो ये पानी बाढ़ की गति का चर्चा नहीं हुआ। इसके संबंध जो होंगे कैसे होंगे कि पानी के बढ़ने से बाढ़ आएगी तो हवा के बढ़ने से क्या होगा, तूफान होगा, इसलिए ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। अच्छा, मोमबत्ती, मोम तो कागज किससे? आप इसको ऐसे रिलेशन बनाइए कि मोम से बनता है मोमबत्ती, तो किससे बनेगा कागज? कहेंगे लुगदी, बांस, पुस्तक, पेड़, कई चीजें। कुछ लोग तो पुस्तक मार देंगे, पुस्तक से कागज नहीं बनता है, गलत बात। पेड़ को भी नहीं लेंगे, बांस को, लुगदी को। हाँ, आप कह सकते हैं कि सर बांस से कागज बनता है, लेकिन देखिए कागज जो बनता है ना बांस से बनता है, लेकिन बांस का ही लुगदी बनाया जाता है और उस लुगदी से कागज बनता है। लुगदी किसको कहते हैं? जैसे बांस हुआ, घास हुआ, जिससे कागज बनता है, उसको पिसाई करके जो बना लिया जाता है पीस के, उसको कहते हैं हम लुगदी। तो लुगदी से बनता है कागज। इस टॉपिक को क्लियर करने के लिए आपको जनरल नॉलेज की बहुत जरूरत होती है। तो अगर आपके पास जनरल नॉलेज नहीं है तो आप क्या करिए, कोई भी बुक से ऐसे उठाइए, इस चैप्टर को उठाइए एनालॉगी को, और उसके पूरे सॉल्यूशन को एक बार अच्छे से पढ़ जाइए, तब जाइए सवाल बनाइए, आपसे आसानी से सवाल बनेगा और एग्जाम में भी आप करोगे। आइए फिर यहां मैं तो अच्छे से समझाने का प्रयास कर रहा हूं। आंख रतौंधी तो दांत किससे?
तो आंख की बीमारी होती है रतौंधी। अब आंख रतौंधी में संबंध है कि आंख में होने वाला बीमारी होता है रतौंधी, तो दांत में होने वाला बीमारी क्या होता है? पायरिया, मुंह, गला, खून। तो आप कहेंगे पायरिया। अब कुछ लोग होते हैं कि कहेगा आंख में रतौंधी होता है तो दांत मुंह में होता है, ऐसे मार देगा। नहीं, आपको ये कहना है कि आंख की तो बीमारी होती है ना रतौंधी। रतौंधी क्यों बोला गया? क्योंकि आंख की बीमारी है, तो दांत की बीमारी कौन है? पायरिया है। हमारा आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल हमारा, ट्रैक्टर में टेलर तो अश्व। अब इसका क्या संबंध है? तो टेलर को ट्रैक्टर खींचता है, टेलर को ट्रैक्टर खींचता है, तो अश्व यानी घोड़ा किसको खींचता है? गाड़ी को, बैलगाड़ी को, टमटम को, पहिया को। टमटम सबसे बेहतर होगा क्योंकि टमटम में घोड़ा ही बांधा जाता है, घोड़ा ही खींचता है टमटम को। ऑप्शन सी सही है। अब बंगलुरु, कर्नाटक तो इम्फाल, अब इसमें क्या संबंध है? अब इसका यह संबंध है कि बंगलुरु और कर्नाटक में, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु, तो इम्फाल किसका राजधानी है? कोलकाता, मणिपुर, महाराष्ट्र, नागालैंड, मणिपुर का, है ना। चलिए सौरभ, बंद हो गया था क्या?
ना।
अब एक बात देखिए, इसमें राजधानी कौन है? बेंगलुरु है ना राजधानी।
हम्म।
हम्म
कर्नाटक का बेंगलोर, मणिपुर का इम्फाल।
हम्म तो इम्फाल का, हाँ मणिपुर का इम्फाल ऐसी पर है।
ठीक है सर,
कंफ्यूज थे एक लेकिन बंद हुआ था।
चल रहा है। स्क्रीन ऑफ होता है ये तो स्टॉप रिकॉर्डिंग करेंगे तब होगा।
हम्म अच्छा ठीक ठीक ठीक, कुर्सी हिल गया था हमसे तब हुआ था।
चल रहा है। ऐसा लगा स्क्रीन का सेटिंग करें
चलिए ये है पांचवा क्वेश्चन पर बात किए थे। आइए छठा क्वेश्चन है हमारा, चांद उपग्रह तो पृथ्वी क्या। अब इस चांद और उपग्रह का क्या मतलब है? चांद के बारे में बताया गया कि चांद उपग्रह है तो पृथ्वी क्या है भैया? ग्रह है। हमारा आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारा कि झारखंड, बिहार, उत्तराखंड क्या। तो अब देखिए आपको ये पता होना चाहिए, आप जनरल नॉलेज पढ़ेंगे तभी आपको ये पता होगा कि बिहार से टूटकर झारखंड बना है, बिहार से टूटकर झारखंड बना है, तो उत्तराखंड किसके टूटने से बना है? तो उत्तर प्रदेश के। आइए दोस्तों आठ नंबर सवाल पर आते हैं। आम फल तो आलू क्या? फल, तना, पुष्प, जड़। एक बात ध्यान दीजिएगा, आलू से संबंधित बड़ा कंफ्यूजन वाला यह सवाल है।
आम का हम फल खाते हैं, आम का क्या खाते हैं? फल खाते हैं। लेकिन आलू का कहेंगे कि फल तो फल होता नहीं है। आप कहेंगे पुष्प, पुष्प नहीं खाते हैं। जड़, तो अब जड़ और तना में आपको कंफ्यूजन होगा, और अधिकतर लोग यही जानते हैं कि आलू का हम जड़ खाते हैं, लेकिन आलू का जो खाने वाला भाग है ना उसको हम तना बोलते हैं। अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा, और सही बात यही है कि आलू का हम तना खाते हैं। आगे देखिए, बोध गया बिहार, तिरुपति क्या होगा? तो बोध गया जो है ना, बोध गया बिहार में है, तो तिरुपति कहाँ है? कर्नाटक, तमिलनाडु, सिक्किम, आंध्र प्रदेश। ये शायद आंध्र प्रदेश में है, ऑप्शन डी। आइए आगे बढ़ते हैं, मुंबई महाराष्ट्र त्रिवेंद्रम। तो मुंबई और महाराष्ट्र में क्या संबंध है? आपको पता होगा महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है, अभी तो बहुत फेमस है कोरोना को लेकर। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है, तो यहां पर त्रिवेंद्रम किसकी राजधानी है? कोलकाता, तमिलनाडु, सिक्किम, केरल। शायद इसमें सिक्किम, सॉरी केरल, केरल, केरल है ना। चलिए, और राज राजधानी आप ही लोग को ठीक से याद होगा, क्योंकि हम तो मैथ और रीजनिंग पढ़ाते हैं, जी के आप ही लोग पढ़ते होंगे। आगे है कि मंद पवन चक्रवात, बूंदा बूंदी। तो जैसे मंद पवन का बड़ा रूप चक्रवात होता है, बड़ा सा तूफान, उसी तरह बूंदा बूंदी का अगर बड़ा रूप आता है तो क्या बरसात, आंधी, बादल, पानी? नहीं, बूंदा बूंदी ये बारिश का छोटा रूप है, यानी बूंदा बूंदी का बड़ा रूप जो होगा वो बरसात होगा। आइए, बंदूक गोली, तो चिमनी से क्या संबंध? तो बंदूक से निकलता है भैया गोली, तो चिमनी से क्या निकलेगा? चिमनी से धुआं, तो आपका धुआं हो जाएगा आंसर, यानी चिमनी से धुआं ऑप्शन ए हो जाएगा। प्रदूषण, भोज्य पदार्थ, तो संक्रमण क्या होता है? कीटाणु, रोग, शरीर, औषधि। देखिए भोज्य पदार्थ जो है वो प्रदूषित हो जाता है। भोज्य पदार्थ क्या हो जाता है? प्रदूषित। जब खराब होता है तो उसको प्रदूषित कहते हैं। तो संक्रमण क्या होता है? कीटाणु, रोग, शरीर, औषधि। शरीर हमारा संक्रमण हो जाता है, कीटाणु संक्रमण नहीं होता है, वो तो संक्रमण फैलाता है सब, रोग, औषधि। तो शरीर हमारा संक्रमण होता है, उसी तरह भोज्य पदार्थ हमारा प्रदूषित हो जाता है, प्रदूषण। आगे कहिए कार गैरेज, हवाई जहाज, तो कार गैरेज में लगाया जाता है, कार गैरेज में, तो हवाई जहाज कहाँ? हैंगर में। ये कल के भी क्लास में आपने पढ़ा था। आगे देखिए, आइए आते हैं पंद्रह नंबर सवाल पर। रंग का संबंध चित्रकार से, तो काष्ठ, काष्ठ यानी लकड़ी का संबंध किससे? तो याद रहे कि चित्रकार जो है रंग का यूज करता है। चित्रकार क्या करता है? रंग का यूज करता है चित्रकारी करने के लिए। उसी तरह काष्ठ यानी लकड़ी का यूज कौन करता है? बढ़ई, फर्नीचर बनाने के लिए। तो हम बढ़ई कहेंगे क्योंकि चित्रकार कोई व्यक्ति हुआ जो रंग का यूज किया, तो उसी तरह काष्ठ लकड़ी, लकड़ी को कोई यूज करेगा यानी बढ़ई ही कोई व्यक्ति होगा, तो ऐसे हो गया।
अब ऐसा नहीं कि लकड़ी का यूज फर्नीचर में करते हैं, तो क्या आप रंग का यूज चित्रकार में करते हैं? नहीं, चित्रकारी में करते हैं। चित्रकार तो कोई व्यक्ति हो गया। तो यहां पर हम ये समझे कि चित्रकार जो है रंग का यूज करके चित्रकारी करता है, कोई चित्र बनाता है। उसी तरह बढ़ई जो है काष्ठ यानी लकड़ी का प्रयोग करके फर्नीचर बनाता है। आगे है सोलह नंबर, समुद्र जहाज, तो आसमान में क्या, इसका यह संबंध दिया है कि समुद्र में जहाज जो तैरता है, उसी तरह आसमान में कौन उड़ता है भाई? हवाई जहाज। अब इसमें पक्षी नहीं मारिएगा, पक्षी इसलिए नहीं मारिएगा कि यो कि ये मानव द्वारा बनाया गया चीज है तो वो मेल खा रहा है। जैसे समुद्र में जहाज दिया है तो जहाज आदमी द्वारा बनाया गया है, लेकिन पक्षी आदमी द्वारा नहीं बनाया गया है। उसी तरह आसमान में एक ऑप्शन जो दिया हुआ है हवाई जहाज, ये बेहतर है। आगे है चालक बस, तो घुड़सवार क्या, चालक जो है बस को दौड़ाता है, चलाता है, तो घुड़सवार जो है हवाई जहाज, घोड़ा, युद्धपोत, क्या घोड़ा को दौड़ाता है घुड़सवार। आगे है बहना हवा, तरकना, तो तरित, यही हो जाएगा, ये तो सिंपल है। बहना हवा, हवा बहता है तो तरकना तरित, ये हो जाएगा, तरित जो है तरकता है। अगले पर आते हैं, हमारा अगला सवाल, मुसलमान मस्जिद, तो सिख कहाँ होगा? गुरुद्वारा, है ना। सम्मेलन अध्यक्ष, समाचार पत्र, तो संपादक होगा। जैसे सम्मेलन का अध्यक्ष होता है, किसी सम्मेलन का अध्यक्ष अध्यक्ष होता है, जो अध्यक्ष होता है तो समाचार पत्र का जो नेतृत्व करता है वो संपादक होता है। सफलता आनंद, तो असफलता उदासी। अगर सफलता मिलती है तो आनंद आता है, असफलता मिलती है तो हमेशा उदास रहते हैं, उदासी हो गया। रेशम कीट से रेशम की साड़ी बनती है, तो नाग से क्या बनता है? तो नाग से विषहर बनता है, विषहर। आइए अगला, वायरस वायरोलॉजी, तो एंट, ध्यान दीजिएगा, यानी वायरस का जो अध्ययन किया जाता है वो वायरोलॉजी के अंदर होता है। उसी तरह एंट का जो अध्ययन किया जाता है एंटोमोलॉजी कहलाता है। एंटोमोलॉजी के अंतर्गत ही एंट का हम अध्ययन करते हैं। आगे है रक्षक दल जहाज, तो शिष्टमंडल क्या, जैसे रक्षक दल जहाज में होता है उसी तरह शिष्टमंडल, शिष्टमंडल के साथ कौन होता है? प्रतिनिधि होता है। आगे देखिए गंगा सोन, तो सिंधु क्या, तो गंगा से संबंध जो सोन का है, क्या संबंध है? तो गंगा की सहायक नदी सोन है। अब फिर जनरल नॉलेज की ये सब बात है। गंगा की सहायक नदी सोन है तो सिंधु की सहायक नदी यही झेलम है, तो आपका झेलम हो जाएगा। नाटक निर्देशक तो टीम, नाटक का जो कैप्टन होता है निर्देशक होता है, उसी तरह टीम का कौन होता है, जो मेन होता है वो कैप्टन होता है, उसका मोनेटर। आगे आइए, अगला हमारा मातृ हत्या माता, तो मानव हत्या मानव होगा। सिंपल है कि मातृ हत्या में माता का हत्या होता है, उसी तरह मानव हत्या में मानव का हत्या होगा। आगे है चौक श्यामपट, तो पेंट ब्रश, देखिए चौक से हम श्यामपट पर लिखते हैं। श्यामपट जो आप बोर्ड देखते हैं जिस पर पढ़ते थे हम लोग स्कूल में बचपन में, श्यामपट। उसी तरह पेंट ब्रश से कैनवास पर चित्रकारी किया जाता है। पेंट ब्रश से जो चित्रकारी किया जाता है उसको कैनवास कहते हैं, जिस पर किया जाता है। महल झोपड़ी, ये क्या है? अपोजिट है। झोपड़ी से छोटा रहने वाला जगह नहीं होगा और महल से बड़ा नहीं, तो ये अपोजिट है, मतलब ये बड़ा है ये छोटा है। तो हाथी अगर बड़ा है उसी तरह सबसे छोटा क्या बोला जाता है? चूहा। नहीं कहता है, लड़ाई झगड़ा होता है तो कहता है एक बड़ा आदमी रहता है, कहता है वो तो एकदम हाथी था, ये तो एकदम चूहा था, है ना, तो यहाँ चूहा कहेंगे। खैर इसमें चींटी नहीं था ना तो चींटिए मार देते, चींटी इससे भी छोटा होता है ना। आइए जलयान समुद्र ऊंट क्या, अब जलयान और समुद्र में क्या अंतर है? समुद्र में जलयान चलता है तो उसी तरह ऊंट कहाँ चलता है? रेगिस्तान में। तो दोस्तों आज का हमारा क्लास खत्म होता है और हमने बहुत आसानी से कम टाइम में 30 क्वेश्चन कर लिया है। अब शाम में आपको सुबह के 10 बजे आपको रीजनिंग का वीडियो मिलेगा हमेशा, और शाम के 5 बजे आपको मैथ का वीडियो अपलोड होगा। तो शाम में मिलते हैं, और इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर अच्छा लगा है तो। मेहनत करके वीडियो बनाया जाता है, आपके लाइक करने से हमारे अंदर हौसला बढ़ता है। जैसे आप मोटिवेट होते हैं हमसे, उसी तरह हम भी आपसे भी चार्ज होते हैं। तो और अगर आपको लगातार वीडियो देखनी है, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे उसी टाइम आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.